ओम नमः शिवाये कार्टिक मास क्रिश्न प्रक्ष सुक्रवार नौमी तिथी सुभा साथ बज़ कर दस मिनट तक लगी रहेगी तर पस्चात दस मी तिथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा मघा नक्षत्र में दिन भर चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी केतु हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, धनी, चंचल, स्वाभिमानी, असपस्टवादी और सुरक्षात्मक परिस्थिती के इच्चुक होते हैं ऐसे जातक अत्यंत भावुक, सिग्रही, ग्रोधित होने वाले हर कारे करने में ततपर, उच्चस्तर की आजिविका प्राप्त करने के इच्चुक, उद्यम सील और उच्च घिलासी होते हैं ये खाने पीने के सौकीन, चिंता ग्रस्त, मना इस्थिती वाले और उन्नती में बार बार उतार चढ़ाओ के सिकार भी होते रहते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सूर्य और केत्व की इस्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन सिंह राशी में ही चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी सूर्य देव है आज के चंद्रमा पर मंगल की आठमी द्रिष्टी गायम रहेगी, जिससे अती उत्साहित महसूस करेंगे बेवार में उतावलापन हर कारे करने के प्रति उगरता और जग्दबाजी परिलक्षित होगी भावावेश में आने से बचें और उचित निर्णा लेते हुए कोई भी कारे आरम करें उत्साह जना के स्थिती पूरे दिन कायम रहेगी, सरकारी सहयोग और अधिकारियों की सकाराद में प्रियर्णा मिलती रहेगी अपनी कारे प्रडाली को नियंतित करते हुए कारे छेतर में पहल करते रहें, सफरता मिलती जाएगी मेश राशी वाले जात्वों के मन में चल रहे, अंतरदंद, उतावलापन, मानसिक उथल पुथल और भ्रमात्म के स्थिती से सामना करना पड़ेगा मगर आपकी कोशिस और आत्मिश्वास से रचनात्म प्रयास सार्थक होंगे कार्किक छमता बढ़ेगी और नई कार्योजनाओं का विस्तार होगा साजेदारी सफल रहेगी, आर्थिक लाग सामन रहेगा सरकारी सहयोग और पारिवारी पेरणा में कमी महसूस करेंगे अच्छे कामों में पोजी निवेश और बच्चों के भविसे पर खर्च की संभावना भी बनती है कुछ मामलों में आलस या अवरोज की इस्तिती संभावित है विद्याथी उर्जावान महसूस करेंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा भावा वेश को नियंतित करें और वाहन सावधानी से चलाएं चंद्रमा ब्रिश रासी से चोथे भाव में चल रहे हैं आपकी सक्रियता और कारे चमता ब्यावसाईक उद्यस के साथ ही घर ग्रियस्ति के रचनात्मकारियों के प्रती भी केंजित रहेगी मानसिक रूप से इस्थिर होकर अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे बहुत दिक्षमता और ब्रबल देरिचा सकती आपके हर काम में मददगार सावित होंगे नई कारियों जिनाओं का प्रस्ताव मिल सकता है विद्यात्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा संतान संबंधी चिंता दूर होगी मांगली कारेकरमों के लिए समय अनकूल रहेगा मगर साथ संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखे मित्वन डासी वाले जात्कों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा भावनात्मक लगाओ बढ़ेगा सामाजी प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी ब्यावजाइक प्रक्स की अनकूलता बनी रहेगी आपके प्रयास और आत्मिश्वास से आथिक निवेश की कई लावकारी वजनाएं सामने आएंगी पारिवारिक पेरणा और पत्नी की सलाह लावदायक सिद्ध होगी स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रतियोगता में सफलता संभावित है संतान समधी सुख समाचार मिल सकता है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अलुकूल कहेगा करकराशी के जातक मानसिक रूप से खुस और उपसाहित महसूस करेंगे नाकारात्मक विचार और भहमात्मक इस्तिती खत्म होगी आर्थिक लाव के कई अउसर मिलते जाएंगे सामाजिक दाई तो बढ़ेगा और सम्मानित किये जाएंगे चंद्रमा का केतु के नक्षत में होना और उस पर मंगल की दिष्टी आर्थिक उन्नती और नई कार्योजनाव में विश्तार में सहायक होगा संतान संबंदी चिंता संभावित है मगर आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा सिक्षा प्रद्योगता के छेतने सफलता मिलेगी साजेदारी के कामों में साउधानी अपेक्षित है सत्रु पक्ष हावी रहेगा मगर पारिवारिक सुक संतुष्टी महसूस करेंगे अचानक यात्रा का योग बनता है परिवार में आनंद और खुशी का माहूल बना रहेगा नीजे संबंद प्रगाड होंगे वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा घरेलू संसाधनों में व्रिद्धी होगी और शिक्षा प्रत्योगता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखे कन्याराश के जात्कों के लिए ब्यावसाइक उद्देशों की पूर्ती में लाग के साथ संसाधनों पर गयाए और संबन्दित मामलों में यात्रा संभावित है चंद्रमा बाराह में भाव में चल रहे हैं अतियात्मिश्वास महसूस होगा और बात बात पर तर्क करने की प्रवरिती बढ़ी रहेगी मगर ब्यावसाइक मामलों में सुधार का दोर जारी रहेगा भविस में अपने कारे छेत में सफल रहेंगे सकारात्मों प्रयास से प्रोन्ति के उसर मिलेंगे मित्रों और सहयोगियों से अनिकूलता बनी रहेगी आथिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्म कर्म और मित्रों पर खर्ट संभावित है संतान संबंदी चिंता अभी बनी रहेगी सिक्षा प्रत योगता में प्रयास चारी रखे और स्वास संबंदी सावधानी बनाई रखे साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं तुला राश के जात्मों के रुके हुगे काम संपन होंगे ब्यावसाई कुद्देशों की पूर्टी में आ रही रुकावते खत्म होंगी, मगर मन का अंतरदंद आपके कारेक्षेक्र औरुर्जास्तर को प्रभावित कर सकता है, चंद्रमा केतु के नक्षतर में चल रहा है, अच्छे काम वितिय निवेश के लिए सही योग मिलता जाएगा, मगर ब्यावसाई का नियमित्ताएं भी संभावित हैं, नीजी निवेश लावगाएक रहेगा, आठिक लेंदेन वा महत्पून काविजातों को ध्यान से पढ़कर उसका निप्टारा करना चाहिए, मन का आंतरदंद कम होगा, उर्जा अस्तर में ब्रिद्धी होगी और कारेच्छे के विकास और उत्थान की मानसिक्ता बनी रहेगी, सरकारी कामकाज पूरे होंगे और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, नवीन का रिवजनाव और साजेदारी के लिए समया नुकूल है, अपनी क्रिया सिल्ता को हर हाल में बनाई रखें, सिक्षा प्रत योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी, आर्थिक पक्ष सामानी रहेगा, पारिवारिक दायित की पूर्थी होगी, नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा, और वायवाहिक मामले फली भूत होंगे, धनु राशी वाले जात्कों के लिए आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, ब्यावसाइक संसाधिनों में ब्रिद्धी होगी, रुके हुए सरकारी कामकाज संपन्ध होंगे, और लाव की स्थिती बनी रहेगी, बौधिक छमता का विकास होगा, और पारिवारिक प्रेरण और लावदायक रहेगी, नए प्रस्ताव सामने आएंगे, साजेदारी सफल रहेगी, मगरशवास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए, सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी, और संतान संबंधी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा, नयायलाय आवाद विवाद संबंधी मामले अविकूल रहेंगे, धार्मिक भावना में व्रिद्धी होगी, और देव दर्शन के योग बनते हैं मकर राशी के जात्कों की सतरियता बनी रहेगी और कारी औजनाव में सफलता हासिल होगी आथिक लाग सामाने रहेगा मगर सुभाव में उगरता को नियंतित रफना चाहिए कुमः राशी के जात्कों के लिए आज की सुरुवात दृष्णात्मिश्वास और सकारात्मक मानसिक प्रभाव से होगी, रचनात्मक प्रयासों में बिद्धी होगी, नई कारी और जनाव में कुछ पिस्वियों पर प्रयास सफल होगे, आथिक पक्स सहयोगी रहेगा, धन सम्बंधी मामलों में अचानक लाव संभव है, रवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा, मीन राशी वाले जात्कों की दिन्चरिया सामान रहेगी, चंद्रमा के छठ में और केतू के नक्षत्र में होने से मानसिक ब्यगरता, नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारेच छेत्र में लापर रवाही क प्रवरिती बनी रहेगी, आत्मिश्वास और सकर्यता प्रभावित होने से रचनात्मकारियों में बाधा संभावित है, हाला कि शुक संतुष्टी बनी रहेगी, ब्यावसाईक अनुकूलता और आठिक पक्षाप की क्रिया सीलता के अनुसार मिलता रहेगा, विभागी अ प्रवसाइब प्रवसाई ये